नमस्कार। सो MBBS 2024 के लिए शायद ये पहला वीडियो है और काफ़ी वीडियोस पुराने हैं जो कि जेनरिक होंगे, जो मैं हमेशा कहता हूँ पेरेंट्स से कि आप मेरे चैनल को ध्यान से देखेंगे तो आपको काफ़ी सटीक जानकारी मिलेगी ताकि आप गलत हाथों में ना पड़ जाएं। और जो इस वीडियो को पहली बार देखेंगे, मेरा नाम है Vivek Gupta और हम सिर्फ MBBS काउंसलर नहीं, हम एक करियर काउंसलर, लाइफ काउंसलर हैं। कंपनी का नाम हमारी GKWorks है और वीडियोस आपके सामने लाता हूं ताकि आपको एक कॉमन जानकारी दे दी जाए। और जो भी हमसे संपर्क करना चाहता है, हमसे premium counselling सर्विसेज लेना चाहता है, वो चार्जेबल होती है इंक्लूडिंग the first call. तो ये आपको धीरे धीरे पता चलेगा अक्रॉस द ईयर. और फ़ोन पे बात करने के भी हमारे चार्जेस होते हैं minimum two thousand five hundred rupees for ten to fifteen minute call, जिसमें आपको एक मोटा मोटी जानकारी दे दी जाती है, जैसा कि मैंने हमेशा बोला, ताकि आप फ्रॉडस्टर के हाथ में ना फंस जाएँ। तो खैर, ये वीडियो एक बहुत जेनरिक वीडियो है। आज 30 अक्टूबर का डेट है, तो अभी भी आपके पास पूरे छः महीने पूरे हैं, क्योंकि फर्स्ट संडे ऑफ मे में नीट 2024 होगा। और अक्सर ना जब हो जाता है हमारे पास, देखिए अक्सर बच्चे या most of the counsellors active होते हैं, जो MBBS एजेंट कह लीजिए, जब आपका रिज़ल्ट आ चुका होता है और फिर बातें, और फिर जब मेरे पास पेरेंट्स आते हैं, मुझसे बात करते हैं, और जैसा मैंने कहा कि चूँकि मैं करियर काउंसलर ऑल्सो, लोग मुझसे कई तरह की बात करते हैं और फिर बातों से निकलता है कि सर शायद आपसे दो साल पहले मिल लिए होते तो हमारे बच्चे के तीन सौ नहीं पाँच सौ नंबर आते, साढ़े तीन सौ नहीं साढ़े पाँच सौ, और क्यों? तो आज जो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूँ वो ये है कि छलावा शब्द होता है ना, छलावा ऑफ ग्रुप कोचिंग या लार्ज कोचिंग इंस्टीट्यूट्स। और ये वीडियो मैंने पहले भी बनाया है, आ, लेकिन शायद वही चैनल पे आपको मिल जाएगा। वो क्या है पहले थोड़ा समझिए। देखिए, मैं किसी के अगेंस्ट नहीं हूँ, चाहे वो एलन, आकाश, फिटजी, नारायणा, जो भी MBBS बीटेक की तैयारी कर रहा है, और चाहे ये इंस्टीट्यूट के सारे रिजल्ट फर्जी होते हैं नहीं, लेकिन जो हम लोग आप लोग ध्यान नहीं देते ना, वो ये है कि देखिए, एक इंस्टीट्यूट अगर साल में एक लाख बच्चे पढ़ा रहा है और उसने एक हज़ार बच्चे का रिज़ल्ट निकाल के आपको अखबार में छापा कि हमने सरकारी MBBS में, आई आई टीज़ में भेज दिए, तो उसकी सक्सेस है वन परसेंट। उसके मुकाबले एक छोटा इंस्टीट्यूट है जो सौ बच्चे पढ़ा के आठ बच्चे भेजता है, तो उसकी सक्सेस है आठ परसेंट। क्लियर? ये हो गया पॉइंट नंबर एक। पॉइंट नंबर दो, कोचिंग ये एजुकेशन डिलीवरी एक सर्विस बिजनेस है। सेम लाइक आप खाना खाने जाते हैं, सेम लाइक जो भी you know service oriented आपके घर आके कोई काम कर रहा है, plumber, carpenter, they are a service oriented business, including जो हम हैं एज ए करियर काउंसलर, हम भी तो सर्विस दे रहे हैं ना आपको। तो क्या Vivek Gupta जिस तरीके से आपसे बात करेगा, जो कि मैं हूँ, क्या मेरा स्टाफ का मेंबर आपसे वैसे बात करेगा? नहीं, जबकि हम दोनों एक ही कंपनी से बिलोंग करते हैं, क्योंकि हर एक इंसान डिफरेंट है। तो वही एलन कोटा में अगर 50 बैच चल रहे हैं तो बैच नंबर चार के जो टीचर है और बैच नंबर आठ के जो टीचर है, क्या वो सेम होंगे? नहीं। तो क्या पता आप तो एलन का नाम देख के जा रहे हो पढ़ाई करने, या आकाश का नाम देख के, या फिटजी, नारायणा, चैतन्य एक्सेट्रा एक्सेट्रा, लेकिन जादूगर तो टीचर होगा ना। एक कोचिंग इंस्टीट्यूट का बोर्ड कभी क्या जादूगर हो सकता है? ध्यान से समझिए, मैं ना जब लोग मेरे पास आके बैठते हैं तो समझ जाते हैं, तो तो ऐसा नहीं होता। तो वो एक कुछ खास टीचर्स हैं, डेफिनेटली एलन के पास भी हैं, आकाश के पास भी हैं, फिटजी के पास भी हैं, विद्या मंदिर के पास भी हैं, बट क्या उनके सारे चीज टीचर वर्ल्ड क्लास है? नहीं। एक हो सकता है कि आपके घर के पास का या कोटा शहर के अंदर एक छोटा सा इंस्टीट्यूट चल रहा हो जिसके टीचर ज़्यादा बेटर टीचर्स हैं, ज़्यादा अच्छे तरीके से पढ़ाएंगे आपके बच्चे को। तो पहली बात वो ढूंढिए। ये शायद मैं उसके लिए कह पाऊँगा जो 2025 से 26 को देख रहा है। दूसरा, क्योंकि 24 वाले तो ऑलरेडी कोचिंग में जा चुके हैं। ये भी हो सकता है कि आपका बच्चा जहाँ कोचिंग में पढ़ रहा है उसे कुछ समझ नहीं आ रहा। अब, अब मैं मानता हूँ, अब हम आते हैं कि आपका बच्चा अच्छे टीचर वाले क्लास में बैठा है, पर क्लास में तो 200 बच्चे हैं। तो बचपन में जब मैं लोगों से बात करूँ, आपके कुछ बच्चे कभी आपने होम ट्यूशन लगवाई है कि जिसमें टीचर आपके घर आके पढ़ाते थे, या आप एक ऐसे सेंटर में जाते हो जहाँ 2 से 3 बच्चे पढ़ते थे, 4 बच्चे, तो उस समय आपने क्यों नहीं भेजा वहाँ पर जहाँ 40 बच्चे 30 बच्चों की क्लास है? या मैं सीधी भाषा में बोल लूँ, जो भी इस वीडियो को सुन रहा है, आप मानते हो ना सेम टीचर, लेकिन अगर क्लास में 2 बच्चे बैठे हैं या 20 बैठे हैं या 200 बैठे हैं तो फ़र्क होगा। अगर 200 बच्चों में आपका बच्चा बैठा है तो क्या टीचर का ध्यान, टीचर का फोकस, उस बच्चे का फोकस उस क्लास में उतना रहेगा जितना 2 बच्चों में रहेगा? 2 बच्चों में तो टीचर दोनों बच्चों को और दोनों बच्चे टीचर को 1 घंटा 2 घंटे लगातार ऐसे देख रहे हैं जैसे से मैं आपको देख रहा हूँ या आप मुझे। लेकिन वही 200 बच्चे बैठे हैं, एक उस कोने में एक उस कोने में, स्क्रीन चल रही है क्लासरूम के बीच में ताकि टीचर को आप देख सके पास से, पर क्या टीचर आपको देख पा रहा है? क्या वो बच्चे की फेशियल एक्सप्रेशन देख पा रहा है क्या? क्योंकि जब हम भी पढ़ाते हैं, समझ लीजिए मैं तो टीचर भी रहा हूँ, तो कभी बार अभी क्लास में जो बच्चे की शक्ल बता देती है कि उसे कितना समझ में आ रहा है। क्या 200 बच्चों के क्लासरूम में वो शक्ल पढ़ सकता है टीचर? तो 200 बच्चों में अक्सर क्या होता है, वो जो आगे के 20 बच्चे होते हैं ना, 10 बच्चे, वो तो उस कोचिंग में उनको फ़ायदा हो रहा है, बाकी 180 बच्चे सिर्फ भीड़ होते हैं। और अक्सर आपका बच्चा वो भीड़ का एक पार्ट बन जाता है, आपको पता भी नहीं है। आपने तो बड़े अरमानों से कोटा, सीकर, दिल्ली, जयपुर जितने भी हब्स बने हुए कोचिंग के वहाँ भेज दिया कि ये कोचिंग सेंटर जादू कर देगा। तो कोचिंग सेंटर जादू नहीं कर सकता। आप इसको दूसरी भाषा में समझिए। देखिए, खाने का, तभी मैकडॉनल्ड वगैरह ना बहुत स्टैंडर्डाइज मेनू देते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि खाने का टेस्ट कभी भी स्टैंडर्डाइज नहीं हो सकता, इसलिए वो वो आइटम्स आपको देते हैं जिसमें हाथ के कमाल की ज़रूरत ही नहीं है, राइट। वो सब फ्रोज़न मटेरियल होता है और एस ओ पी से खाना बनाया जाता है। लेकिन अगर आप मोती महल में खाना खाने जाते हैं तो बिल्कुल चांदनी चौक वाले का टेस्ट डिफरेंट है रोहिणी से और डिफरेंट है लखनऊ से। जो टुंडे कबाबी का टेस्ट अमीनाबाद में आता है वो लखनऊ के ही दूसरे आउटलेट में नहीं आता। ये मेरा स्ट्रांगली मानना है। मैं कहना कोई फुर्सत में आप समय लेके मिलने आएंगे तो मैं और डिटेल में समझा दूंगा, बट वो चार्जेबल होगा। सिमिलरली एजुकेशन डिलीवरी भी ऐसा ही है। मैं सिर्फ मेडिकल या बीटेक की कोचिंग की बात नहीं कर रहा, सारी कोचिंग क्या सारे कॉलेजेस, क्या आईआईटी दिल्ली के सारे प्रोफेसर इक्वली गुड है? नहीं। क्या एम्स दिल्ली के सारे प्रोफेसर इक्वली गुड है? नहीं। कोई उनमें बहुत शानदार होगा, कुछ थोड़े से शानदार होंगे, कुछ ठीक ठाक होंगे। ऐसे कोचिंग सेंटर्स में होता है, आपको नहीं पता। रिज़ल्ट बच्चों का ना बोर्ड नहीं लाता है, रिज़ल्ट बच्चों का टीचर और स्टूडेंट लेकर आते हैं। टीचर की गाइडेंस और सपोर्ट और स्टूडेंट की मेहनत, दोनों का कॉम्बिनेशन चाहिए। तो अगर आपका स्टूडेंट उतनी मेहनत नहीं कर रहा जितनी मिनिमम रिक्वायर्ड है तो भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। और सिमिलरली अगर आपका बच्चा उतनी मेहनत फोकस नहीं कर पा रहा तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो इन सब चीज़ों के मद्देनज़र होते हुए आपको कैसे करना है, कौन सी कोचिंग लेनी है, बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन होता है, सोच समझ के लीजिए। बोल्डिंग और होल्डिंग के चक्कर में मत पड़िए, बस ये ध्यान रखिए। और दूसरी बात फिर वही है कि हो सके तो पास में टीचर ढूंढिए। फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स तीनों का आपस में कोई लेना देना नहीं है। इवन इन बड़े बड़े कोचिंग सेंटर में एक टीचर तो होता नहीं है जो शानदार टीचर भी है, बल्कि कभी कभार तो केमिस्ट्री में ऐसा होता है कि ऑर्गेनिक कोई और पढ़ा रहे हैं, इनऑर्गेनिक कोई और पढ़ा रहे हैं, बायोलॉजी में जूलॉजी कोई और पढ़ा रहे हैं, बॉटनी कोई और पढ़ा रहे हैं। फिलहाल आर्ग्यूमेंट के लिए मान लेते हैं फिजिक्स में एक ही टीचर, मैथ्स एक ही टीचर। तो अगर आपको अपने लोकेलिटी में तीन चार शानदार टीचर मिल जाएं जो अलग अलग आपको पढ़ाते हैं, आईआईटी के लेवल का या नीट के लेवल का, तो शायद वो ज़्यादा बेटर है। तो इन सब बातों का ध्यान रखिए और उसके हिसाब से टीचर का बहुत केयरफुली चयन कीजिए। मेरे पास जो भी सलाह लेने आता है मैं हमेशा कहता हूँ कि we are more of a career counsellor than only a MBBS agent और काउंसलर। तो मैं तो हमेशा कहता हूँ कि अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो गो फॉर इंडिविजुअल कोचिंग या वेरी वेरी स्मॉल ग्रुप, दो तीन चार बच्चे, और हंसोगे सुन के। अगर आप बच्चे को अकेले पढ़वाओगे ना अकेले, तो खासकर जब आपने कोटा भेजा है और जितना हॉस्टल प्लस आपने कोचिंग के पैसे दिए हैं, उतने खर्चे में तो एक टीचर, शानदार टीचर आपके बच्चे को इंडिविजुअली सोचिए पढ़ा देगा, मे बी ऑनलाइन।
और अगर बच्चे तीन चार जुड़ जाएंगे तो शायद आप कोई ऑफलाइन भी पढ़ा देगा किसी जगह पे इकट्ठा होके, क्योंकि ग्रुप कोचिंग में ना मार्जिन्स बहुत हाई होते हैं, या आप सबको शायद समझ में नहीं आता है, तो जो आप फीस देते हो उन्हीं की तो बदौलत है ना कि मिस्टर आकाश और मिस्टर चौधरी फ्रॉम आकाश और मिस्टर महेश्वरी फ्रॉम एलन और मिस्टर गोयल फ्रॉम फिटजी अरबोपति हो गए हैं। वो अरबोपति पढ़ा के नहीं, वो अरबोपति आपकी फ़ीस से हुए हैं, राइट। क्योंकि हम आँख बंद करके फीसें दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, ये भी नहीं समझ के कि इनका क्या रोल है। समझे, विद्या मंदिर तब तक बहुत शानदार था जब तक वो तीन सगे भाई वहाँ पढ़ाते थे। अगर वो तीन भाई आपको नहीं पढ़ा रहे तो उसके बाद तो विद्या मंदिर का टीचर एक आम टीचर है, जैसे वही टीचर पेस इंस्टीट्यूट में होगा, वही टीचर दिशा में होगा, वही में भी एलन में होगा, वही आकाश में होगा। तो वो जो 25 साल पहले विद्या मंदिर का नाम था ना, वो विद्या मंदिर के बोर्ड से नहीं आता है, वो उन टीचर्स आता है जो आपको पढ़ाते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखिए, बेवकूफ़ मत बनिए ग्रुप कोचिंग के अखबार में छपे हुए रिज़ल्ट को देख के। जैसा कि मैंने कहा कि जो दस हज़ार बच्चे पढ़ा रहे हैं उनका एक परसेंट भी रिज़ल्ट आएगा तो सौ बच्चे तो आ ही जाएंगे ना। और फिर जो इतने बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं वो रिज़ल्ट को ख़रीद भी लेते हैं जिन बच्चों ने ज्वाइन करा है। वो टेंथ क्लास के बाद अस्सी अस्सी परसेंट स्कॉलरशिप देते हैं उन बच्चों को जो इनको पता है कि सुपर ब्राइट बच्चे फ्यूचर में होने वाले हैं, और उन सबको लेकर उनसे रिज़ल्ट निकाला जाता है। और बाकी बच्चों से जिन पे एक्चुअली मेहनत करने की ज़रूरत थी, मेहनत करने का समय कहाँ है जब दो सौ दो सौ बच्चे क्लास में बैठे हैं, तो मेहनत हुई नहीं अब उस आपके बच्चे पे, टीचर की वो गाइडेंस मिली नहीं, क्योंकि एक एवरेज अबव एवरेज बच्चे को ज़्यादा सपोर्ट चाहिए ना टीचर्स का। होता है इन ग्रुप कोचिंग में उल्टा है, वो जो प्रोडिजी बच्चे उन्होंने पहले छांट लिए हैं नौवीं टेंथ टेंथ में, उन पे ही बेस्ट टीचर लगाए जाते हैं क्योंकि वो तो रिजल्ट निकालेंगे, और वो रिजल्ट छापे जाते हैं अखबारों में, बड़े बड़े शहरों की होल्डिंगों में। उसको देख के आप एक आम इंसान पागल बन जाता है और सोचता है कि यही इंस्टीट्यूट मेरी नैया पार लगाएगा। तो ये है असली कहानी। इसके हिसाब से आप सोच समझ के फैसला कीजिए। मैं ये तो नहीं कह सकता कि हम आपको हर शहर में बेस्ट टीचर दिला देंगे, बट अगर आप ऑनलाइन पढ़ने को तैयार है तो हमारी जानकारी में भी कुछ अच्छे टीचर्स हैं अलग अलग सब्जेक्ट्स के, जो आपको, और फ़ायदा ये है ना कि आपको इकट्ठे तो पैसे देने नहीं है। जब आप इंडिविजुअल कोचिंग लेते हैं, आप पाँच क्लासें दस क्लासें लीजिए, आपका एक मिनिमम बिल बना, आपको लगता है कि नहीं मज़ा नहीं आ रहा, या टीचर चेंज हो जाएगा या कंपनी चेंज हो जाएगी। बट ये जितने ग्रुप इंस्टीट्यूट्स हैं ये तो पहले दिन ही आपसे पूरी फ़ीस ले लेते हैं, उसके बाद तो फंस गए आप। और मैं जब कोटा जाता हूँ मैं कितना सुनता हूँ कि बीस परसेंट बच्चे होते हैं ना कोटा में भी जो पहले ग्रुप कोचिंग में आ जाते हैं और फिर इंडिविजुअल भी अलग अलग टीचरों से पढ़ रहे होते हैं या वापस भाग जाते हैं। और बुरा ना मानिए तो जो सोसाइटी के केसेज आते हैं उन सब की वजह यही है। तो कोटा कोई जादूगर नहीं है, कोटा के पानी में कुछ ऐसा नहीं है, कोटा की हवा में कि जो वहाँ पहुँचेगा वो उसका आईआईटी या नीट में सरकारी निकल जाएगा। अल्टीमेटली ये टीचर की गाइडेंस और बच्चे की मेहनत।
अगर आपका बच्चा पैदाइशी ब्रिलियंट नहीं है तो वो गाइडेंस और मेहनत उसको नहीं मिलने वाली वहाँ पर, क्योंकि वहाँ पर तो सारा फोकस ब्रिलियंट बच्चों पे है रिज़ल्ट निकालने के लिए। तो बहुत सोच समझ के फ़ैसला कीजिए और हमारी मदद चाहिए तो आप जानते ही हैं, 9643362320 पे कॉल कीजिए। नंबर डिस्क्रिप्शन में भी है वीडियो के। हम आपको अच्छे टीचर रिकमेंड कर सकते हैं जो कि प्रूवन है, अच्छा पढ़ाते हैं, फोकस से पढ़ाते हैं, कम बच्चों को पढ़ाते हैं, आपका रिजल्ट आएगा। और सबसे बड़ी बात है, 2 साल क्यों वेट करना, आपको महीने बाद ही लगेगा कि मज़ा नहीं आ रहा, you can always leave. क्योंकि अक्सर जो हमारे टीचर्स होते हैं वो तो पर आवर पर क्लास पे भी शुरू में पढ़ा देते हैं, उसके बाद अगर आपको पूरे कोर्स की फ़ीस तय करनी हो तो वो हो जाता है, या पूरे 2 साल आप पर आवर पे पढ़ सकते हैं। 3 बच्चे आपके दोस्त इकट्ठे हो जाएं जो किसी एक कॉमन स्कूल में पढ़ते हैं, किसी कॉमन लोकेलिटी में रहते हैं, तो ग्रुप कोचिंग जितनी दाम में आप पढ़ लोगे सेम फीस में, हाँ बिल्कुल अकेले पढ़ना है तो शायद आपको 3 गुना खर्चा पड़ेगा, क्योंकि टीचर्स उस कॉस्ट में आते हैं ना, और सेम टीचर की ही ये बड़े-बड़े कोचिंग सेंटर देते हैं। तो फ़र्क ये है कि उनके 90% प्रॉफिट मार्जिन्स हैं, तभी तो सिर्फ कोचिंग सेंटर चला के अरबोपति बने बैठे हैं महेश्वरी ब्रदर्स या मिस्टर गोयल या चौधरीज, राइट। वरना ये कोई काम था अरबपति बनाने के लिए? सोचिएगा। Have a nice day, bye bye.